नीट 2016 में एक प्रॉब्लम आया था जो कि इस प्रकार है। लिथियम है जो BCC structure and its density is 530 kg per cube metre and if atomic mass is 6.94 gram per mole then find the edge length of the cube. तो देखिए, जब किसी भी क्यूब का एज लेंथ पूछ लेता है डेंसिटी दे करके, तो ये अगर आप लोगों ने प्रॉब्लम सॉल्व करा होगा तो आपने महसूस किया होगा कि बड़ी डिफिकल्टी फील होती है इसको सॉल्व करने में। तो आइए देखिए इसको किस तरीके से हम एक ट्रिक के माध्यम से इसको सॉल्व करते हैं। और अगर आज आपने देख लिया पूरा तो 100% एग्जाम में अगर ऐसा क्वेश्चन आता है एज लेंथ को निकालने के लिए डेंसिटी देने के बाद, तो आसानी से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि डेंसिटी का जो फार्मूला होता है वो होता है रो इज इक्वल टू जमुना, यानी Z M upon N A cube. तो यहाँ जेड जो होता है वो होता है इफेक्टिव नंबर। तो लिथियम एक एटम है और ये बीसीसी में क्रिस्टलाइज हो रहा है। तो जब भी कोई एलिमेंट या एटम क्रिस्टलाइज होता है बीसीसी में तो जेड की वैल्यू कितनी लेते हैं, 2 लेते हैं। लेकिन अगर वही कोई कंपाउंड होता तो जेड की वैल्यू लेते 1। तो जेड की वैल्यू हो गई 2 और एम दिया है यहाँ पे 6.94 ग्राम पर मोल, 6.94 ग्राम पर मोल अपॉन एन की वैल्यू है 6.023 इंटू टेन के power 23 into A cube is equal to जो डेंसिटी दिया हुआ है उसको लिख लेते हैं 530 केजी पर क्यूब मीटर, इसको ग्राम में चेंज कर देते हैं तो टेन टू द पावर थ्री, उसके बाद ग्राम पर क्यूब मीटर हो जाएगा ये ये हो गया। देखिए जब भी आप प्रॉब्लम सॉल्व करें तो यूनिट एक ही होना चाहिए, तो वो हमने कर लिया यहाँ पे, यूनिट हमारा सेम हो गया। अब यहाँ से हमें इसकी वैल्यू निकालनी है, ए क्यूब की वैल्यू जो है निकालनी है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, 2 लिखते हैं और 6.94 को हम 7 मान लेते हैं। देखिए एग्जाम में जब आप लम सम लेके चलेंगे तभी जाकर के आप इजीली जो है आप आंसर तक पहुंच पाएंगे, वरना क्या होगा बहुत टाइम लगा देंगे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में। यहाँ पे 6.023 है तो सिर्फ 6 ले लिया करिए आप, हैं। उसके बाद 10 टू दी पावर, यहाँ देखिए 10 टू दी पावर 3 है और यहाँ पे 10 टू दी पावर 23 है, तो ये हो गया 10 टू दी पावर 26 और यहाँ पे आ गया आपका 530 और ए क्यूब को हमने यहाँ भेज दिया ऊपर, तो ये हो गया आपका ए क्यूब, ठीक है। उसके बाद जो है इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्व करना बेहद आसान सा लग रहा है क्योंकि 6.94 को हमने 7 मान लिया है, 6.023 को हमने 6 मान लिया है, तो थोड़ा आसान दिख रहा है ये। तो फिर हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे इसको कट कर सकते हैं, 2 3 जा 6, ये देखिए ये भी कट हो गया। तो यहाँ पे हो गया आपका टोटल क्या हो जाएगा 7 सेवन अपॉन इस थ्री का इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये हो गया आपका zero nine and three five ज़ा फिफ्टीन, तो seven upon fifteen nine zero into ten के पावर माइनस ट्वेंटी सिक्स। मैं इसको ऊपर भेज दिया, ये हो गया हमारा ए क्यूब, ठीक है। अब एक काम करते हैं कि ऊपर वाले को बना देते हैं सेवन थाउजेंड, है ना, ऊपर वाले को बना देते हैं सेवन थाउजेंड, तो ये हो जाएगा आपका सेवन थाउजेंड डिवाइडेड बाई कितना हो गया वन फाइव नाइन जीरो इंटू, हमने क्या किया थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दिया, तो थाउजेंड से डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा, टेन के पावर हो गया minus twenty nine is equal to क्या हो गया ए क्यूब। अब जब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे ये वाला, तो ए की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास, ए की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास कितनी, four point three seven, four point three seven into ten के पावर माइनस ट्वेंटी नाइन मीटर। ये आ गया ए क्यूब की वैल्यू, सॉरी ए नहीं है, ए क्यूब की वैल्यू है, ए क्यूब की वैल्यू इतनी आ गई। अब देखिए जब हम ए की वैल्यू निकालेंगे तो ये कुछ इस तरीके से होगा, cube root unity निकालना पड़ेगा, यानी four point three seven into ten के power minus twenty nine to the power one by three. तो यहाँ पे अब बहुत अच्छे से हमें देखना पड़ेगा कि टेन के, टेन का ऐसा पावर लें जो थ्री से कट जाए। तो अब आप ये सोच सकते हैं कि इसको थर्टी कर दें, तो थर्टी करेंगे तो थर्टी करने के लिए क्या करना पड़ेगा, ten to the power minus ten से डिवाइड करना पड़ेगा, तो टेन से डिवाइड करेंगे तो यहाँ टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो फोर्टी थ्री पॉइंट सेवन हो जाएगा ये। लेकिन फिर भी जो है क्या रहेगा, पॉइंट बना रहेगा, और किसी पॉइंट का cube root निकालना बहुत मुश्किल होता है। तो इस वजह से आप इसको फ्री फ्रॉम डेसिमल कर लीजिए, आप फोर पॉइंट थ्री सेवन को फ्री फ्रॉम डेसिमल कर लीजिए। तो देखिए ये इस तरीके से हो जाएगा, ए क्यूब हो जाएगा हमारे पास फोर पॉइंट थ्री सेवन, मैं फिर से लिख लेता हूं ताकि अच्छे से आप समझ में आ जाए, ten to the power minus nine twenty nine है, तो मैं इसको लिख देता हूं फोर थ्री सेवन जीरो जीरो, है ना। यानी मैंने क्या किया, या आप ऐसे लिख लीजिए, इंटू हो गया आपका टेन के पावर माइनस ट्वेंटी नाइन, आप जीरो जीरो तो बढ़ा ही सकते हैं। उसके बाद आप क्या करिए कि हम लाना चाहते हैं, देखिए ट्वेंटी नाइन से थर्टी हुआ तो भी यहाँ पे क्या आ जा रहा है, पॉइंट आ जा रहा है, तो अब हम थर्टी वन लें तो भी नहीं थ्री से डिवाइड होगा। उसके बाद जो है थर्टी टू से भी नहीं होगा, थर्टी थ्री, तो हम यहाँ पे लाना चाह रहे हैं थर्टी थ्री, तो थर्टी थ्री से डिवाइड करना है, thirty three La, ten to the power minus thirty three लाने के लिए हमें टेन के पावर फोर से डिवाइड करना पड़ेगा, है ना। तो ट्वेंटी नाइन और फोर कितना हो जाएगा, थर्टी थ्री, तो ये हो जाएगा आपका four three seven zero zero, यानी टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दिया, यानी ten to the power four से, और ten to the power four से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा ten to the power minus thirty three. तो ए की वैल्यू जो होगी हमारे पास आ जाएगी four three seven double zero, और इस पे पावर आ गया वन बाई थ्री, और यहाँ जो पावर रहा ten to the power minus three पे जब लगाएंगे वन बाई थ्री, तो ये वैल्यू जो है हमारे पास आ जाएगा, इसको एज it is लिख लेते हैं, और ये वैल्यू आ जाएगी आपकी टेन के पावर माइनस इलेवन। तो चलिए हमें इससे आज़ादी तो मिल गई, इससे आज़ादी हमको मिल गई क्योंकि हमने इसका cube root unity निकाल लिया। अब सवाल ये है, और इस वीडियो को बनाने का हमारा मकसद भी यही है कि हम फोर थ्री सेवन डबल जीरो को कैसे सॉल्व करेंगे, फोर थ्री सेवन डबल जीरो को हम लोग किस तरीके से इसका cube root unity निकाल पाएंगे। तो देखिए आप, अब इसको जानने के लिए हम आपको एक ट्रिक बताते हैं, जिस ट्रिक का नाम है थ्री एक्स स्क्वायर ट्रिक। तो यहाँ पे जो है हम आपको एक ट्रिक बताते हैं कि किसी का भी cube root unity आप लमसम किस तरीके से निकाल पाएंगे। तो ट्रिक है थ्री एक्स स्क्वायर की ट्रिक, ठीक है। देखिए, तो जिसका भी आपको cube root unity निकालना है तो उसको आप किस तरीके से करेंगे, यहाँ पे देखिए, जैसे आप ये जानते हैं कि वन का क्यूब, फिर टू का क्यूब, थ्री का क्यूब, फोर का क्यूब, फाइव का क्यूब, बस इतना ही जानना है, इससे ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम लोगों को इतना ही याद होगा मेरे ख्याल से क्या क्यूब की वैल्यू। तो ये हो गया वन, ये टू का क्यूब कितना हो जाएगा एट, और ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी सेवन, ये हो जाएगा आपका सिक्सटी फोर, और ये हो जाएगा वन टू फाइव। इसके बाद क्या करते हैं, अगर हम यहाँ जीरो लेते हैं तो यहाँ पे कितने जीरो बढ़ जाएंगे, थ्री जीरो बढ़ जाएंगे। यहाँ पे ट्वेंटी लेते हैं तो यहाँ कितने जीरो बढ़ जाएंगे, थ्री जीरो बढ़ जाएंगे। यहाँ पे थर्टी का क्यूब लेते हैं तो कितने जीरो बढ़ जाएंगे, तीन जीरो। चालीस का करते हैं तो तीन जीरो बढ़ जाएंगे, और पचास का करते हैं तो तीन जीरो यहाँ पर भी बढ़ जाएगा। तो यहाँ जो वैल्यूज है जो आपको देख रहे हैं यहाँ पे, ये वाली जो वैल्यूज है इसको मैंने नाम दिया है माई वैल्यूज, है ना, इसका नाम है माई वैल्यूज।
तो एम वी जो है वो है आपका ये सब जो दिया है थाउजेंड, एट थाउजेंड, और एक्स जो है आपका वो है टेन, यानी एक्स इज इक्वल टू क्या हो सकता है, टेन हो सकता है, x is equal to twenty हो सकता है, x is equal to thirty हो सकता है। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा आपको। तो आइए अब देखते हैं कि इसका यूज कैसे करके हम जो है बहुत आसानी से cube root of unity निकाल पाते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो वैल्यू आई थी हमारी वो कितनी थी, ए की वैल्यू थी four three seven double zero, A cube की वैल्यू थी four three seven double zero. तो यहाँ पे ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, four three seven double zero to the power one by three, और यहाँ पे हम ten to the power minus eleven निकाल चुके हैं, है ना। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हम ten to the power minus eleven पहले से निकाल चुके हैं। तो ये हो जाए, देखिए आपके क्या हो जाएगा फोर थ्री सेवन डबल जीरो। तो हमें इसका, इस वाले का फोर थ्री सेवन का क्यूब निकालना पड़ेगा, क्योंकि क्यूब निकल जाएगा तो इसका थ्री जो होगा इस वाले थ्री से कट जाएगा और हम बिल्कुल आंसर तक पहुंच जाएंगे। तो हमें यहाँ ये देखना होगा कि जो माई वैल्यूज है वो माई वैल्यूज हमारे पास कितने हैं, एक माई वैल्यूज, दो माई वैल्यूज, थ्री माई वैल्यूज, है ना। तो यहाँ देखिए हमारे पास पांच माई वैल्यूज हैं, there are total five my values. तो हमारे किस माई वैल्यूज, देखिए ये four three seven double zero है, तो हमारे किस माई वैल्यूज से जस्ट आगे है फोर थ्री सेवन डबल जीरो, किस माई वैल्यूज से ज्यादा है, तो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड से ज्यादा लग रहा है, क्योंकि ट्वेंटी सेवन थाउजेंड के बाद क्या आ जा रहा है सिक्सटी फोर थाउजेंड, तो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड के आगे पड़ेगा ये वाली वैल्यू, ठीक है, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड के बाद पड़ेगा हमारी ये वाली वैल्यू। तो आइए देखिए करते क्या है इसके बाद, यानी x की वैल्यू आ गई कितनी, वहां देख लीजिए x की वैल्यू क्या आ गई थर्टी ना, x की वैल्यू क्या आ गई थर्टी, x की वैल्यू आ गई थर्टी, और माई वैल्यू जो निकल के आया वो आ गया आपका ट्वेंटी सेवन थाउजेंड, ये आ गया। ओके, तो जो फार्मूला है वो है आपका d, d means difference, जिसको हम किससे लिखेंगे d से। d is equal to होता है three x square into N.
ये देखिए trick, difference is equal to क्या होता है, three x square into n. उसके बाद जो है यहाँ से हम एन की वैल्यू निकाल सकते हैं, difference upon three x square. तो जो एक्चुअल वैल्यू होगी यानी जिसका क्यूब निकल के आएगा वो होगा x प्लस एन। बस ये छोटी सी ट्रिक है, अब आप इसको अच्छे से समझ लीजिए। तो सबसे पहले डिफरेंस हम किसका लेते हैं ये भी जान जाए। यहाँ पे लिखा हुआ है डिफरेंस, तो किसका डिफरेंस, तो डिफरेंस की वैल्यू भी हम यहीं पे लिख देते हैं। डिफरेंस इज इक्वल टू होता है, डी इज इक्वल टू होता है गिवन वैल्यू, जिसको हम जीवी से लिखते हैं, minus given value minus my value, है ना, given value minus my value. तो जो गिवन है ना, जिसका हमें निकालना है, इसको हमने नाम दिया है गिवन वैल्यू, जीवी है ये। तो निकाल लेते हैं डिफरेंस। तो डी इज इक्वल टू हो जाएगा आपका four three seven double zero minus my values. My values कितना आ गया था देखिए ट्वेंटी सेवन थाउजेंड, तो ये हो गया आपका ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। तो जब आप इसको सब्सट्रेट करेंगे तो कितना आ जाएगा, जीरो जीरो सात में से ये नीचे आ जाएगा और फिर ये बचेगा तेरह, छः हजार सात सौ के करीब बचेगा ये, है ना, यानी सिक्स थाउजेंड। और यहाँ ये भी तो बचा फोर, तो एक चला गया इधर, तो थ्री, थ्री में से टू गया वन, यानी सिक्सटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड बचेगा डिफरेंस। अब इस डिफरेंस में ये वाला फार्मूला लगा देते हैं। तो देखिए डिफरेंस कितना आ गया, one six seven double zero is equal to three x square. Three x की वैल्यू कितनी है थर्टी, तो एक्स की वैल्यू है थर्टी, तो थर्टी का स्क्वायर इंटू एन, तो यहाँ से एन की वैल्यू निकाल लेते हैं, तो sixteen seven double zero is equal to, ये देखिए ये हो जाएगा आपका जीरो जीरो और थ्री थ्री ज़ा nine, twenty seven hundred, twenty seven hundred into N, ये हो गया आपका। फिर उसके बाद एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, one six seven double zero upon twenty seven double zero, यहाँ से ये और ये कट गया और एन की वैल्यू आ जाएगी आपकी लगभग, एक मिनट मैं डिवाइड करके बताता हूँ, one six seven divided by twenty seven, तो ये आ गया आपका six point one, six point one eight. तो लगभग लगभग एन की वैल्यू क्या आ गई सिक्स, एन की वैल्यू क्या आ गई सिक्स। तो जो एक्चुअल वैल्यू है यानी किसका क्यूब है ये, तो उसको हम बोलेंगे एक्चुअल वैल्यू। तो एक्चुअल वैल्यू किसके बराबर है, एक्स प्लस एन। तो एक्स कितना है देखिए यहाँ पे थर्टी है, एक्स कितना है थर्टी, और एन की वैल्यू क्या आ गई सिक्स, तो कितना आ गया थर्टी सिक्स। इसका मतलब ये हुआ कि जो ये ए क्यूब है, ए क्यूब, तो इसमें हम क्या, क्या ऐसे रख सकते हैं, देखिए ऐसे रख सकते हैं। ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, थर्टी सिक्स का क्यूब, यानी four three seven double zero क्या है, थर्टी सिक्स का क्यूब, और इसके ऊपर पावर उठा दी है हमने वन बाई थ्री, और यहाँ पे है ten to the power minus eleven. तो ये जो है थ्री से थ्री कट, कट हो जाएगा और ये क्या आ जाएगा thirty six into ten to the power minus eleven metre. Answer चूंकि पिकोमीटर में है तो इसलिए हम इसको लिख सकते हैं three six zero into ten to the power minus twelve metre, या आप कह सकते हैं थ्री सिक्स जीरो पिकोमीटर, और यही आपका आंसर हो जाएगा। ओके, तो जो एक्चुअल आंसर दिया हुआ है वो दिया हुआ है नीट के पेपर में थ्री फिफ्टी टू पिकोमीटर। तो देखिए इसमें ऑप्शन जो है काफ़ी दूर दूर दिया रहेगा तो बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होगा। तो थ्री फिफ्टी टू पिकोमीटर कहिए या थ्री सिक्स जीरो पिकोमीटर कहिए, लगभग लगभग बराबर है। तो आप बहुत इजी वे में जो है आप आंसर तक पहुंच जाएंगे, है ना। अब आइए जो है हम इसको थोड़ा सा और प्रैक्टिस कराते हैं आपके। जैसे मान लीजिए यहाँ पे ए क्यूब की वैल्यू दिया है वन टू वन सिक्स सेवन और हमको ये निकालना है कि ए की वैल्यू क्या हो जाएगी। देखिए ये वही तो प्रॉब्लम है ना, जैसे आप सॉल्व करते हुए आ रहे थे तो क्या आ रहा था, A cube is equal to four three seven double zero. तो उसी तरीके से हम आपको एक नया प्रॉब्लम देकर के प्रैक्टिस करा रहे हैं। तो A cube is equal to one two one six seven, तो हमको बताना है ए की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हमें ये देखना है, डिफरेंस निकालना है। डिफरेंस, तो डिफरेंस इज इक्वल टू क्या होता है, देखिए जो दिया हुआ ना इसको हम लोग लिखते हैं given value, GV, given value. तो डी इज इक्वल टू क्या होता है, given value minus my values. अब आप ये देखिए कि ट्वेल्व थाउजेंड वन हंड्रेड सिक्सटी सेवन हमारे किस माई वैल्यू के जस्ट बाद में है। तो आइए देखते हैं बारह हजार एक सौ सड़सठ जो है वो किस माई वैल्यूज के जस्ट बाद में आता है। तो यहां देखिए इसके बाद में आएगा एट थाउजेंड के बाद है, है ना। एट थाउजेंड के बाद क्या आएगा, ट्वेल्व थाउजेंड, क्योंकि थर्टी के बाद थर्टी तो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड हो जा रहा था, इसलिए क्या आएगा, यही आएगा एट थाउजेंड। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई, ट्वेंटी, है ना। एक्स की वैल्यू क्या हो गई, ट्वेंटी, और जो माई वैल्यूज निकल के आया यहाँ पे वो आया एट थाउजेंड। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ, जो माई वैल्यूज है वो आया एट थाउजेंड, लिख लेता हूँ, और एक्स की वैल्यू जो निकल के आया वो क्या आया, ट्वेंटी, है ना। अब देखिए गिवन वैल्यू जो है वो कितना हो गया, one two one six seven minus my values, my values यानी एट थाउजेंड, एट थाउजेंड। तो यहां से आ गया आपका सेवन सिक्स वन और फोर, तो ये हो गया फोर वन सिक्स सेवन डिफरेंस जो निकल के आया। तो अब हम ये वाला फार्मूला लगा देते हैं, ये वाला difference is equal to three x square into n.
तो d is equal to क्या होता है बच्चा, three x square into n. तो d निकल के आ गया हमारा four one six seven is equal to three x square, तो थ्री एक्स की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी, तो ट्वेंटी का स्क्वायर हो गया इंटू क्या हो गया एन। तो ये हो गया बेटा four one six seven is equal to three into zero zero four हो गया इंटू एन, यानी एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी four one six seven divided by twelve hundred. तो ये लगभग लगभग कितना आ जाएगा, थ्री के बराबर आ जाएगा। तो जो एक्चुअल वैल्यू है यानी किसका क्यूब है ये, तो ये हो जाएगा, देखिए ये किसका क्यूब है, इसके लिए क्या आता है actual value x plus n. तो x कितना है, देखिए x कितना है ट्वेंटी और n कितना है थ्री, तो कितना हो गया ट्वेंटी थ्री, यानी ये किसका क्यूब है, ये वाला ट्वेंटी थ्री का क्यूब है। मतलब ये हुआ a cube is equal to क्या हो गया ट्वेंटी थ्री का क्यूब, और ए इज इक्वल टू क्या हो गया ट्वेंटी थ्री। तो इस तरीके से आप जो है बहुत आसानी से आप क्वेश्चन को प्रोसीड कर सकते हैं। तो एक और हम लोग ट्राई करके देखें तो मुझे लगता है कि ज़्यादा समझ में आ जाएगा आपके। जैसे एक और हम लेते हैं, जैसे कि मान लीजिए एक और लिया जाए और देखा जाए, जैसे कि सपोज ए क्यूब दे दिया थ्री टू सेवन सिक्स एट, तो ए की वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो कैसे फाइंड करेंगे देखिए, तो ये जो दिया रहता है ना इसको बोलते हैं गिवन वैल्यूज। अब आपको ये देखना है माई वैल्यूज, माई वैल्यूज मैंने टेन का क्यूब, ट्वेंटी का क्यूब, थर्टी का क्यूब। माई वैल्यूज क्यों बोला मैंने, क्योंकि वो याद रखना आसान है, समझ रहे हैं, इस वजह से मैंने माई वैल्यूज बोला उसको। तो ये देखिए कि थर्टी टू थाउजेंड किस माई वैल्यूज के जस्ट बाद में आ रहा है ये, तो यहाँ देखेंगे आप थर्टी टू थाउजेंड है, तो ये देखिए थर्टी के बाद में आ रहा है, यानी ट्वेंटी सेवन थाउजेंड के बाद में आ रहा है। तो यहाँ पे उसके लिए माई वैल्यूज क्या आएगा ट्वेंटी सेवन थाउजेंड और एक्स की वैल्यू क्या आएगी थर्टी, बस इसका यही यूज है, बाकी इसका कोई यूज नहीं है। तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पे, एक्स की वैल्यू हो जाएगी थर्टी, और जो माई वैल्यूज हमने वहां टेबल से देखा वो थर्टी का क्यूब है, तो कितना हो जाएगा जीरो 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 और थ्री ट्वेंटी सेवन, यानी ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। उसके बाद फार्मूला लगा देते हैं। तो फार्मूला क्या हमारा, डिफरेंस, सबसे पहले डिफरेंस निकालते हैं। तो डिफरेंस इज इक्वल टू क्या होता है three x square into n. तो डिफरेंस निकाल लेते हैं। डिफरेंस क्या होता है, given values minus my values is equal to यही रख देते हैं three x square into n. तो गिवन वैल्यू कितना है three two seven six eight minus Minus my values, my values कितना हो गया twenty seven thousand is equal to क्या हो गया थ्री एक्स स्क्वायर, एक्स की वैल्यू क्या है थर्टी, तो ये हो गया थर्टी का स्क्वायर इंटू एन। तो जब यहाँ से बेटा एन की वैल्यू आप सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आपका टू के बराबर आ जाएगा, है ना। एन की वैल्यू जब आप सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा टू। तो जो एक्चुअल वैल्यू है हमारी वो कितनी आ जाएगी एक्स प्लस एन। तो एक्स कितना है थर्टी है और एन क्या है आपका टू, तो कितना आ गया थर्टी टू। तो इसका मतलब ये हो गया a cube is equal to क्या हो जाएगा थर्टी टू का क्यूब, तो ए की वैल्यू क्या हो गई थर्टी टू। तो आइए जरा कैलकुलेटर से ये भी चेक कर लेते हैं कि क्या थर्टी टू का क्यूब जो है वह three two seven six eight आता है क्या। तो thirty two into thirty two into thirty two करेंगे तो वास्तव में ये इसके बराबर मिल रहा है। तो अब उम्मीद करता हूं कि आपके समझ में आ गया होगा। मिलते हैं इसी तरीके के ज्ञानवर्धक वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।